हेलो साथियों, नमस्कार, मैं सौरभ पटेल स्वागत करता हूं अपने YouTube channel mister SP point में। साथियों, आज हम uttar pradesh b.Ed प्रवेश परीक्षा 2022 का मॉडल हल प्रश्न पत्र आप लोगों के सामने लाए हैं। सबसे पहले प्रथम प्रश्न पत्र देखेंगे, जिसमें खंड आ में सामान्य ज्ञान को देखेंगे। आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिए और आपके b.Ed entrance exam में आने वाले सभी क्वेश्चनों को मैं बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग खंड आ को देखेंगे, सामान्य ज्ञान को। देखिए साथियों, सामान्य ज्ञान के सबसे पहला क्वेश्चन, विश्व स्वास्थ्य संगठन, विश्व स्वास्थ्य संगठन जिसको हम लोग डब्ल्यू एच ओ कहते हैं, इसका मुख्यालय किस शहर में स्थित है? ये क्वेश्चन आपको बहुत बार आ चुका है, रिपीटेड है, मैं पहले भी इस क्वेश्चन को प्रिपरेशन करा चुका हूं। तो देखिए, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय जो है वो जिनेवा में स्थित है। Option number C is right answer. Next question साथियों, लगातार वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, पूरे जितने भी क्वेश्चन हो सकेंगे मैं आप लोगों के लिए लाऊंगा और बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सभी। चलिए दूसरा क्वेश्चन पर चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन में है यूनेस्को, यूनेस्को का जन्म कब हुआ था? यूनेस्को जो है उसका जन्म कब हुआ था? इसका राइट आंसर है ए, 16 नवंबर 1945 को। 16 नवंबर 1945 को इसका जन्म हुआ था। और ये आप लोगों को नोट कर लेना है क्योंकि ये बहुत बार क्वेश्चन आप लोगों के आ चुका है। अब चलते हैं तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या है। तीसरा नंबर ये है, कबड्डी किस देश का राष्ट्रीय खेल है? इसका राइट आंसर होगा option number C, Bangladesh. Bangladesh का जो कबड्डी है यह वहाँ का राष्ट्रीय खेल है, ये आप लोगों को याद रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, किसे पहले भारतीय, किसे, किस पहले भारतीय को क्रिकेटर का एक दिवसीय मैच में दोहरा शतक लगाया था? कहने का मतलब कौन सा ऐसा भारतीय क्रिकेटर था जिन्होंने एक दिवसीय मैच में दोहरा शतक लगाया था? सबसे पहले, बात सबसे पहले हो रही है, तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बता दें, इसका राइट आंसर होगा सचिन तेंदुलकर। सचिन तेंदुलकर ने दोहरा शतक एक दिवसीय मैच में सबसे पहले लगाया था, इसको आप लोग नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, पांचवा नंबर क्वेश्चन, इसमें है सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? सूर्य का जो प्रकाश होता है वो पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? आप लोगों को पता होगा 8 मिनट 20 सेकेंड। यदि 8 मिनट 20 सेकेंड के अलावा कहीं 8 मिनट 16 सेकेंड भी मिलेगा तो आप लोग उसी को राइट आंसर मारिएगा। 8 मिनट 20 सेकेंड लगभग होता है और, आ, कहीं कहीं 8 मिनट 16 सेकेंड आता है तो उसको आप लोग मार दीजिएगा। ये होगा right answer option number D. Next question चलते हैं, निम्नलिखित में कौन सा, निम्नलिखित में कौन आकार के अनुसार सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है? आकार के अनुसार, आकार के अनुसार सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है साथियों? आप लोगों को बता दें कि इसका ऑप्शन नंबर सी बृहस्पति आकार के हिसाब से बहुत बड़ा ग्रह है। ये पूरे सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह आकार के हिसाब से, आकार के क्षेत्र से, आकाश के दृष्टिकोण से यह बृहस्पति है। इसको आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? क्षेत्रफल का दृष्टि से आप लोग जानते होंगे, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य जो है uttar pradesh है, जनसंख्या की दृष्टि से। लेकिन यहाँ क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछा है, आप लोग ध्यान दीजिएगा, ऐसे क्वेश्चन आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, डायरेक्ट uttar pradesh मार देंगे। इसमें uttar pradesh राइट आंसर नहीं होगा, इसका राइट आंसर होगा राजस्थान। राजस्थान जो है अपने भारत का क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा राज्य है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। इसका right answer option number B Rajasthan, seven number. Bharat की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? आपको यदि क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है तो ऑप्शन नंबर ए मारिए, कंचनजंगा। कंचनजंगा भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है, ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, नौवां नंबर, भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? आप लोग सुने होंगे पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी, लेकिन b.Ed entrance exam आप लोग ग्रेजुएट हो चुके होते हैं, इसमें बहुत ही उलझा हुआ क्वेश्चन लाता है, तो इसमें आपको ध्यान देना होगा। पहली महिला मुख्यमंत्री जो बनी थी वे थी सुचेता कृपलानी, ये आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा। सुचेता कृपलानी भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री थी, ये किसी राज्य का नहीं पूछा है, पूरे भारत की महिला मुख्यमंत्री, पहली महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी है। और पहली प्रधानमंत्री की बात जहां आती है तो वहां हम लोग कहते हैं श्रीमती इंदिरा गांधी। अब चलते हैं ten number question, next question, विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? विश्व का सबसे छोटा महासागर आप लोग जानते हैं कौन सा है? आर्कटिक महासागर। Option number B is right answer, Arctic महासागर विश्व का सबसे छोटा महासागर है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं साथियों, लखनऊ घराना निम्नलिखित में से किस संबंधित है? कहने का मतलब जो इलेवन नंबर क्वेश्चन है इसमें यह क्वेश्चन है लखनऊ घराना निम्नलिखित में से किससे संबंधित है। आप लोग क्वेश्चन समझिए, लखनऊ जो घराना है ये निम्नलिखित में किससे संबंधित है, तो इसमें ऑप्शन नंबर ए आपका राइट है, संगीत और नृत्य लखनऊ घराना संबंधित है। अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। वीडियो में साथियों अंत तक बने रहिए, आप लोगों के लिए हम लगातार ऐसे ही, अ, ज़बरदस्त पूरे क्वेश्चन लाते रहेंगे अनसॉल्व, जो कि, अ, हर बार क्वेश्चन में आया है। अभी हम मॉडल पेपर भी लाएंगे 2019, 2020, 2018 सभी का। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं 12 नंबर क्वेश्चन। देखिए 12 नंबर क्वेश्चन में है uttar pradesh, uttar pradesh दिवस प्रत्येक दिवस को, कहने का मतलब uttar pradesh दिवस प्रत्येक वर्ष में किस तिथि को मनाया जाता है। इसको आपको अगर क्वेश्चन आ जाता है uttar pradesh दिवस प्रत्येक, प्रत्येक, अ, ऑप्शन में से किस तिथि को मनाया जाता है, तो इसका राइट आंसर आप लोग मानेंगे 24 जनवरी को। 24 जनवरी को uttar pradesh जो है uttar pradesh दिवस मनाया जाता है 24 जनवरी को। इसको जरूर नोट कर लीजिएगा आप लोग और इसको ध्यान भी दे लीजिएगा। और एक बात आपको बता देते हैं साथियों कि मेरे प्लेटफॉर्म, मेरे यूट्यूब चैनल से आप लोग बने रहिए। इसी यूट्यूब चैनल पर पूरे b.Ed entrance exam की तैयारी कराई जाए, चाहे वह कला का हो चाहे वह विज्ञान का हो। जैसे बीएससी करके आते हैं तो उनका विज्ञान वर्ग होता है, कला करके आते हैं तो उनका कर, जो हमारा बीए करके आते हैं उनका कला वर्ग होता है। तो ये चीज़ों को ध्यान देते हुए मैं पूरे वीडियोज़ बनाऊंगा। जो भी विज्ञान वर्ग के लिए रहेगा मैंने पहले ही बता दूंगा कि ये विज्ञान वर्ग के लिए है। और ये जो सामान्य ज्ञान होता है और हिंदी होता है, ये दोनों वर्गों में आता है, कॉमन होता है, तो इसलिए ये दोनों के लिए है। आप लोग खुद समझदार, खुद ग्रेजुएट हैं तो जानते ही होंगे b'Ed entrance exam का सिलेबस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। uttar pradesh, uttar pradesh में 75 जिलों सहित कितने मंडल हैं? यदि यह क्वेश्चन आ जाता है uttar pradesh में 75 जिलों सहित कितने मंडल हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर आप लोग मारेंगे डी, 18 मंडल, 75 जिलों सहित। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। uttar pradesh में मलिहा, मलिहाबाद किस लिए प्रसिद्ध है? आप लोग मलिहाबाद का हो सकता है कोई कोई नाम न सुना हो, ऐसे ऐसे क्वेश्चन कहीं कहीं हमको, अ, फंसा देते हैं। तो, अ, 14 नंबर का जो राइट आंसर होगा, uttar pradesh का मलिहाबाद किस लिए प्रसिद्ध है, तो इसका राइट आंसर होगा दशहरी आम के लिए। दशहरी आम मलिहाबाद में बहुत फेमस है और इसीलिए वह, वह स्थान बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 15 नंबर। 15 नंबर में है uttar pradesh के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? आप लोगों को यह चीज़ बताना होगा कि uttar pradesh के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को, जो हाई कोर्ट है, इसके मुख्य न्यायाधीश जो है उनकी नियुक्ति कौन करता है? इसका ऑप्शन नंबर बी होगा भारत का राष्ट्रपति। Option number B is right answer. अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं साथियों। गुप्त काल का टेराकोटा, जो टेराकोटा का मतलब समझते हैं पक्की मिट्टी। गुप्त काल का जो टेराकोटा है पक्की मिट्टी है, पक्की मिट्टी की जो ईंटें हैं उनका बना भीतर का गांव मंदिर uttar pradesh के किस शहर में स्थित है? आपको यदि आ जाए कि टेराकोटा से बने गांव और मंदिर किस प्रदेश में स्थित हैं गुप्त काल के समय में, <coughs> तो इसका राइट आंसर आप लोग मारेंगे ऑप्शन नंबर बी, कानपुर में। कानपुर में यह हमको मिलता है टेराकोटा से गुप्त काल के समय में बने हुए मिट्टी के मंदिर और गांव। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, 17 नंबर क्वेश्चन। uttar pradesh, uttar pradesh एक जनपद एक उत्पाद की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? आप लोग इसको ध्यान दीजिए। uttar pradesh एक जनपद एक उत्पाद की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? इसका राइट आंसर होगा 17 नंबर का option number A, Kangana Ranaut. Kangana Ranaut uttar pradesh एक जनपद एक उत्पाद की ब्रांड एम्बेसडर हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। 18 नंबर क्वेश्चन जो है, सितंबर 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, देखिए ये करंट अफेयर्स की क्वेश्चन आ गई। सितंबर करंट अफेयर्स सामान्य ज्ञान में देता है, जनरल अवेयरनेस सामान्य ज्ञान में जो सामान्य अध्ययन होता है इनमें करंट अफेयर्स भी मिला हुआ होता है। आपको बता दें सितंबर 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने uttar pradesh के किस स्थान को, जो किस स्थान में राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय की शिलान्यास किया था? बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन, ये आपके एग्जाम इस बार भी टनक सकता है। कैसे?
सितंबर 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने uttar pradesh के किस स्थान पर राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय का शिलान्यास किया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अलीगढ़ में। अलीगढ़ में सितंबर 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय की शिलान्यास किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं करंट अफेयर्स की ओर देखते हुए। Indian sugar mill, Indian sugar mill association I S M A के अनुसार 2020-21 में जून, जो 15 जून है, 15 जून 2021 तक uttar pradesh में कितने लाख टन चीनी का उत्पादन किया गया? ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इकोनॉमिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है। आप जानते हैं कि जो ये आंकड़ा है यह हम लोगों के पास आता है रहता है, तो इसमें क्वेश्चन पुराना करंट पूछ लिया है कि Indian sugar mill association I S M A के अनुसार दो हज़ार बाईस इक्कीस में, दो हज़ार बीस इक्कीस में 15 जून 2021 तक uttar pradesh में कितने लाख टन की चीनी उत्पादन किया गया? इसका राइट आंसर होगा 19 नंबर का ऑप्शन नंबर ए, एक सौ दस पॉइंट इकसठ लाख टन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। इसके बाद जो क्वेश्चन 20 नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन यह है कि जून 2021 में घोषित, जून 2021 में घोषित वर्ष 2000 के स्मार्ट सिटी पुरस्कारों के अंतर्गत स्मार्ट सिटी विकसित करने के राज्यों का, राज्यों में पहला स्थान है। आपको क्वेश्चन आ जाता है जून 2021 में घोषित 2000 के स्मार्ट सिटी पुरस्कारों के अंतर्गत स्मार्ट सिटी विकसित करने में राज्यों का पहला स्थान है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, uttar pradesh. जो ऑप्शन नंबर डी है uttar pradesh का राइट आंसर होगा कि स्मार्ट सिटी विकसित करने में राज्यों में पहला स्थान है। बहुत जल्दी uttar pradesh स्मार्ट सिटी के रूप ले लिया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ वृक्ष के प्राप्त किया जाता है? 21 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ वृक्ष से प्राप्त किया जाता है? इसका राइट आंसर होगा ए, हींग। हींग जो होता है, जो हम लोग अपनी, अ, बहुत जगहों पर प्रयोग किया जाता है हींग को, दाल में भी प्रयोग किया जाता है और भी बहुत सारी चीज़ों में। तो निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ वृक्ष से प्राप्त किया जाता है? इनमें से पहला है ऑप्शन नंबर ए, हींग, राइट आंसर है। ये हमारा किससे? पौधों से प्राप्त होता है। अब चलते हैं 22 नंबर क्वेश्चन। 22 नंबर क्वेश्चन <clears throat> साथियों वीडियो में अंत तक बने रहिए। B.Ed entrance exam, uttar pradesh B.Ed entrance exam के लिए आप पूरे अच्छे अंकों से पास होंगे, जो कि आपका गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। चलिए 22 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। 22 नंबर क्वेश्चन ये है, भारतीय संसद की सबसे बड़ी समिति कौन सी है? भारतीय जो संसद है इसकी सबसे बड़ी समिति कौन सी है? यह यदि क्वेश्चन आ जाता है तो इसका राइट आंसर है option number B. Option number B प्राकलन समिति। प्राकलन समिति भारतीय सांसद, अ, संसद की सबसे बड़ी समिति है। ये आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
इसका <clears throat> तेईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में नागरिकता के संबंधित हैं? कहने का मतलब भारतीय जो अनुच्छेद संविधान है उनमें कौन से अनुच्छेद हैं जो कि नागरिकता से संबंधित हैं? ये क्वेश्चन बहुत ज़बरदस्त है, ये आ भी सकता है। तेईस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा पाँच से लेकर ग्यारह अनुच्छेद तक। अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक यही है हमारा भारतीय जो संविधान के भाग टू से लेकर भाग टू में अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक जो नागरिकता का वर्णन किया गया है। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। चौबीस नंबर, uttar pradesh के निम्नलिखित नगरों में कौन से विरासत शहर विकास और वृद्धि योजना हृदय के अंतर्गत शामिल किया गया है? इसका राइट आंसर होगा 24 नंबर का ऑप्शन नंबर सी, प्रयागराज। प्रयागराज जो है ये विरासत शहर या कह सकते हैं वृद्धि योजना के तहत जो हृदय के अंतर्गत शामिल किया गया है, इसको बहुत ही स्मार्ट बना दिया गया। अब नीचे देखिए कुछ दिया गया है, इसमें कूट शब्द भी दिए गए थे, आप लोग बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी हमने दिया, इसका मतलब आप लोग प्रयागराज ही मत जानिए। ऑप्शन नंबर सी का मतलब ये हुआ कि वाराणसी और मथुरा, आप लोग प्रयागराज समझ रहे हैं, यही कंफ्यूजन हो जाता है आप लोगों में। ऑप्शन नंबर सी आपको थ्री नंबर नहीं मानना है। ऑप्शन नंबर सी मतलब पहला वाराणसी, क्योंकि यहाँ कूट दिया हुआ है, ये आप लोग ध्यान दीजिए, मैंने इसको पहले भी देख लिया था। ये कूट जो है, ये कूट शब्द होते हैं, इनमें दोनों तीनों एक अलग अलग साथ में दिया होता है, तो इनमें एक और दो दिया है, वाराणसी और मथुरा। ये क्वेश्चन बहुत ही उलझा हुआ है। अब चलिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए साथियों, जो पच्चीस नंबर क्वेश्चन है इसमें क्या है, आयुष्मान भारत योजना के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? इसका राइट आंसर होगा यह योजना प्रति व्यक्ति पाँच लाख रुपए मुफ्त है। दूसरा ऑप्शन है इस योजना में होने वाले व्यय के केंद्र और राज्यों की भागीदारी साठ से चालीस के अनुपात में होती है। अब इसी का कूट दिया है, पहला option number A, option number B दूसरा, ऑप्शन नंबर सी पहला और दूसरा, ऑप्शन नंबर डी ना तो पहला और ना ही दूसरा। तो 25 नंबर का राइट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर बी, केवल दूसरा। इस योजना में होने वाले व्यय को केंद्र के राज्यों में साठ पॉइंट सात अनुपात चालीस के अनुपात से होती है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, विषम को चुनिए। यहाँ पे हम लोगों को राज्य राजधानी दे दी गई है, जैसे uttar pradesh का लखनऊ, ये तो राइट है, लेकिन हम लोगों को गलत वाला चुनना है। बिहार की रांची, क्या यह यही गलत है? आप लोग बताइए। ऑप्शन नंबर सी सही होगा, विषम को चुनिए। बिहार पटना होना चाहिए, बिहार रांची दे दिया है। उत्तराखंड देहरादून सही है, मणिपुर इम्फाल भी सही है, लेकिन इसमें से गलत कौन सा है? इसमें से गलत है बिहार रांची, बिहार पटना होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
कौन, कौन सा देश जी सेवन समिति के सदस्य नहीं है? कौन सा देश जी सेवन समिति का सदस्य नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ट्वेंटी सेवन नंबर का right answer option number D. Option number D जो होगा ये राइट आंसर होगा जी सेवन, जो जी सेवन के तहत ये हमारा चीन जो है ये नहीं शामिल है। इसके पहले मैंने एक क्वेश्चन बताया था साथियों, जो कि आप लोग ध्यान देंगे कि ऑप्शन नंबर सी सही था, बिहार रांची। उसके बाद दूसरा सवाल सत्ताईस नंबर सवाल, कौन से देश जी सेवन समिति का सदस्य नहीं है? इसका है चीन, option number D, twenty seven number. <coughs> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, आप जल्दी जल्दी करेंगे <clears throat> क्योंकि समय ज़्यादा हो रहा है। ऑप्शन नंबर डी ट्वेंटी सेवन हो गया। भारत में किस मंदिर में अधिक सोना है? भारत में किस मंदिर में अधिक सोना है? यदि यह क्वेश्चन आ जाता है ट्वेंटी एट नंबर का राइट आंसर होगा option number C, Shri Padma, Padmanabha Swami मंदिर, श्री पद्मनाभ स्वामी मंदिर, भस्वामी मंदिर, इसमें सबसे ज़्यादा सोना है। भारत के सभी मंदिरों में से सबसे अधिक सोना इसी मंदिर में है। आप लोग यहाँ पे लूटने मत जाइएगा, ठीक है। <laughs> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। N E P, N E P दो हज़ार बीस, एन ई पी दो हज़ार बीस का नया पाठ्यक्रम ढांचा क्या है जो वर्तमान टेन प्लस टू के प्रतिस्थापित करेगा? आप लोग इसको ध्यान दीजिएगा। उनतीस नंबर का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पाँच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार। ये कोड आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा। नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार शिक्षक अपनी मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा को किस कक्षा तक पढ़ा सकेंगे? नई शिक्षा जो नीति आई है 2020 के अनुसार शिक्षक अपनी मातृभाषा के क्षेत्रीय भाषा में किस कक्षा तक पढ़ा सकते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा तीस नंबर का ऑप्शन नंबर ए, ग्रेड पाँच तक, मतलब ग्रेड पाँच तक ये लोग अपनी क्षेत्रीय भाषा में पढ़ा सकते हैं। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, उनतीस जुलाई 2020 को भारत के केंद्रीय, केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा स्वीकृत नई जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसका राइट आंसर होगा थर्टी वन नंबर का ए, जो ए ही है इसका राइट आंसर। अभी आपको दिखाता हूँ क्योंकि इसमें कूट भी दिया गया है। कूट में आप लोगों को समझना होता है, कूट दिया है तो केवल पहला वाला सही होगा, केवल पहला। यहाँ देखिए कूट में कूट जब देता है तो केवल पहला डालिए आप लोग। पहला मतलब यहाँ क्या था इसका आंसर, यह डॉक्टर राजेंद्र सॉरी यह डॉक्टर के कस्तूरी रंजन की अध्यक्षता वाली समिति द्वारा तैयार की गई थी। यह होगा हमारा राइट आंसर। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। बत्तीस नंबर क्वेश्चन, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? भारत की, अभी हमने बताया था भारत की पहली मुख्यमंत्री कौन बनी थी, महिला मुख्यमंत्री, जिनको हमने बताया सुचेता कृपलानी भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री हैं। भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी। यहाँ पर क्वेश्चन आ गया है बत्तीस नंबर में, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो ऐसे क्वेश्चन यदि आ जाए तो इसका राइट आंसर होगा थर्टी टू नंबर का option number B, Sarojini Naidu Bharat की पहली महिला राज्यपाल थी। इसको आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन चलते हैं, निम्नलिखित में किस राज्य में दोनों सदनों में अधिक प्रतिनिधि हैं? कहने मतलब निम्नलिखित में किस राज्य में दोनों सदनों में सबसे अधिक प्रतिनिधि हैं? तैंतीस नंबर का राइट आंसर होगा option number C, Uttar Pradesh. Uttar Pradesh में जो सबसे अधिक प्रतिनिधि होते हैं। अब चौंतीस नंबर चलते हैं, निम्नलिखित में से विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? विश्व में सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोगों को बता दें, थर्टी फोर नंबर का right answer A, option number A, Tokyo. Tokyo जो है इसका राइट आंसर होगा। विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? टोक्यो। टोक्यो टोक्यो भी कहते हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फाइव नंबर, वर्तमान में भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? ये क्वेश्चन आप लोगों को फंसा सकता है क्योंकि आप आठ नौ सात में ही उलझ जाते हैं। तो थर्टी फाइव नंबर का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, आठ हमारे जो हैं वर्तमान के केंद्र शासित प्रदेश हैं। आप लोगों को बता दें कि इसको आप लोग भूलिएगा मत, ध्यान दीजिएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं thirty six number, Uttar Pradesh Hindi संस्थान का वर्ष 2020 का भारत भारती सम्मान निम्नलिखित में से किसे दिया गया था? थर्टी सिक्स नंबर का राइट आंसर होगा option number A, option number A Pandey Shashi Bhushan को दिया गया था भारती भारत, भारत भारती सम्मान uttar pradesh 2020 का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्द्रभूमि क्षेत्र रामसर स्थलों की सूची में कौन से प्रदेश कौन सा क्षेत्र शामिल है? इसका राइट आंसर होगा थर्टी सेवन नंबर का ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य और दिया है पार्वती आगरा पक्षी अभ्यारण्य, समझ पक्षी अभ्यारण्य, तो अभ्यारण्य अभ्यारण्य यही होगा इसका, तीनों ऑप्शन सही होगा, मतलब ऑप्शन नंबर डी सभी। अड़तीस नंबर क्या है, देश के सबसे लंबे एक्सप्रेसवे पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का लोक निर्माण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस तिथि को किया? यदि यह क्वेश्चन आ जाए तो इसको राइट आंसर आप लोग मानने के लिए क्या करेंगे साथियों, थर्टी एट नंबर का राइट आंसर जो होगा वो होगा option number C, option number C सोलह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को। आपको बता दें ऑप्शन नंबर जो सी है ये राइट आंसर होगा, क्योंकि आप लोग जानते हैं पार जो हमारा पूर्वांचल है, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का लोक निर्माण प्रधानमंत्री ने 16 नवंबर 2021 को सुल्तानपुर में किया था। लखनऊ और गाजीपुर के बीच बने इस एक्सप्रेसवे पे आप लोग जानते हैं इसके जरिए बाराबंकी, अमेठी, अयोध्या, लखनऊ, अंबेडकर नगर, आजमगढ़ व मऊ अब लखनऊ गाजीपुर से जुड़ गए जुड़ गए हैं। तो ये इसके लिए यह बनाया गया था अड़तीस नंबर एक्सप्रेसवे। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, uttar pradesh नौटंकी, रामलीला, कजरी और जैता निम्नलिखित में किससे संबंधित है? uttar pradesh uttar pradesh के नौटंकी, रामलीला, कजरी और जैता निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर होगा उनतालीस नंबर का ऑप्शन नंबर ए, लोक नृत्य। यहाँ का यह लोक नृत्य है। आप लोग जानते हैं uttar pradesh का लोक नृत्य कौन सा है? नौटंकी और रामलीला, यही सब कजरी उजरी। तो इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा। b.Ed entrance exam में ऐसे क्वेश्चन आएंगे, आप लोग इसको हल कर जाएंगे मेरे साथ यदि बने रहेंगे। ऐसे ही मैं लगातार वीडियो लाऊंगा आप सभी के लिए, और आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। uttar pradesh में राज्य उच्च शिक्षा परिषद कब स्थापित की गई थी? राज्य उच्च शिक्षा परिषद कब स्थापित की गई थी uttar pradesh में? चालीस नंबर का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ पंचानवे में। उन्नीस सौ पंचानवे में uttar pradesh में जो उच्च शिक्षा, उच्च शिक्षा परिषद का स्थापना की गई थी। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 41 नंबर का, मानव शरीर में प्रोटीन का पाचन निम्नलिखित में से किस अंग में प्रारंभ होता है? मानव शरीर में जो प्रोटीन का पाचन होता है, जो हम लोग खाते पीते हैं, उसके प्रोटीन का पाचन किस अंग में होता है? इसका राइट आंसर आप लोगों को पता होना चाहिए। यह है हमारा जीव विज्ञान का सवाल है, जिसको हम लोग कहते हैं बायोलॉजी का सवाल है। इसमें 41 नंबर का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अमाशय में। अमाशय में जो हमारी प्रोटीन युक्त, अ, होता है पाचन करने के लिए, वो अमाशय में ही जाता है और वहीं से पचता है। 42 नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा संविधान के अनुच्छेद 3 के तहत संसद के कानून द्वारा संभव नहीं है? इसका राइट आंसर होगा 42 का right, right answer option number D होगा। इसको चलते हैं देखते हैं ऑप्शन नंबर डी क्या है। ऑप्शन नंबर डी है राज, नए राज्यों का प्रवेश। नए राज्यों का जो प्रवेश है इसको अनुच्छेद से बाहर रखा गया है, आप लोग देखें यहाँ। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। इसको संसद व कानून के द्वारा संभव नहीं किया गया है। अब, अ, 43 नंबर क्वेश्चन चलते हैं। मानव आहार में, मानव आहार में पालिश, मानव आहार में पालिश किए हुए चावल के उपयोग निम्नलिखित में से किस रोग में, अ, किया जाता है? जो मानव में पालिश के लिए किस रोग में चावल का उपयोग किया जाता है निम्नलिखित में से? 43 नंबर का राइट आंसर होगा option number D, beri beri रोग में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। निम्नलिखित में कौन से पदाधिकारियों को हटाने के लिए, निम्नलिखित में से कौन से पदाधिकारियों को हटाने के लिए कोई नई भूमिका नहीं होती है? 44 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो है डी, केवल 3, मतलब इसका 3, अ, ऑप्शन जो है वही सही होगा। अध्यक्ष संघ लोक सेवा आयोग, इसमें कोड दिया हुआ है जिसका ऑप्शन नंबर हम लोगों का सी सही है। क्या है? और ऑप्शन नंबर डी, 44 नंबर का ऑप्शन नंबर डी केवल 3 वाला सही है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। फोर्टी फाइव नंबर, निम्नलिखित में कौन सा विटामिन मनुष्य के रक्त को जमने के लिए जिम्मेदार होता है? बहुत ही राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर ए, विटामिन के। ये तो मुझे बहुत बचपन से ही पता था, क्योंकि जब भी आपको चोट लगती है तो थोड़ी देर में जो ब्लड गिरा होता है वो जमने लगता है, और वो किस लिए जमता है? क्योंकि विटामिन के के कारण। अब चलते हैं 46 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से किस भारत के मुख्यमंत्री उपराष्ट्रपति साथ साथ राष्ट्रपति पद को भी संभाला है? कहने का मतलब निम्नलिखित में से किस, किसने भारत के मुख्यमंत्री और उपराष्ट्रपति के साथ साथ राष्ट्रपति का पद भी संभाला है? इसमें राइट आंसर आप लोगों की कौन सा होगा? 46 का राइट नंबर आंसर होगा option number C. Option number C है शंकर दयाल शर्मा, इन्होंने ही संभाला था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतनाट्यम नृत्य शैली किस राज्य से संबंधित है? ये बहुत बार क्वेश्चन आता है। भारतनाट्यम नृत्य शैली किस राज्य से संबंधित है? 47 नंबर का right answer option number B Tamil Nadu, Tamil Nadu से संबंधित है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो आ, दो व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीतने वाले भारत की पहले भारतीय कौन है? दो व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन हैं? आप लोग जानते हैं कि इसका बहुत ही आसान तरीके से आप लोग आंसर देख सकते हैं। 48 नंबर का राइट आंसर सुशील कुमार। सुशील कुमार जो है पहले भारतीय हैं जो कि दो ओलंपिक व्यक्तिगत पदक जीते हैं। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है आप लोगों को बता दें। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बताइए 49 नंबर का ऑप्शन नंबर बी। इसलिए आप लोगों को थोड़ा धैर्य दे रहे थे क्योंकि आप लोग भी सोच रहे होंगे ऑप्शन नंबर बी सही होगा, गंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, निम्नलिखित में कौन सा देश एक प्रायद्वीप है? इसका आप लोगों को राइट आंसर देना होगा। फिफ्टी नंबर का राइट आंसर होगा भारत। भारत एक प्रायद्वीप है। आप लोगों को पता होगा भारत के तीनों ओर पानी से घिरा हुआ है, इसलिए भारत प्रायद्वीप कहलाता है। अब हम लोग खंड बा को देखेंगे। खंड आ को आज देख लिए साथियों। अभी इसमें से खंड आ में से जो है आप लोग देखेंगे कि इसके बाद 51 नंबर क्वेश्चन आएगा। और खंड आ में हम लोगों ने पूरे सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन देखे हैं। देखिए साथियों, वीडियो इतना पावरफुल होगा आप लोगों के लिए, आप एग्जाम में बैठेंगे तब जानेंगे। तो हम लोगों ने देखा उत्तर प्रदेश बीएड प्रवेश परीक्षा 2022 का मॉडल हल प्रश्न पत्र हम लोगों ने आपके सामने देखा, जो कि खंड आ का ही सिर्फ था। ये सिर्फ खंड आ का था, इसमें सामान्य ज्ञान ही पूरा दिया गया था, चाहे आर्ट का हो चाहे साइंस का हो, सभी के लिए यह इंपॉर्टेंट है। इसके बाद खंड बा लाऊंगा। खंड बा में आप लोगों को पूरे हिंदी के क्वेश्चन मिलेंगे खंड बा में। तो ठीक है साथियों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों से उम्मीद करता हूँ आप लोग हमारे नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर मिलेंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके नेक्स्ट वीडियो में हम हिंदी के साथ आएंगे। ये पार्ट वन होगा, खंड आ है, इसके बाद खंड बा आएगा, इसी का पार्ट टू जो कि हमारे पूरा हंड्रेड क्वेश्चन हो जाएगा। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट सेट सॉल्व करेंगे। तो ठीक है साथियों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग इस मेरे यूट्यूब वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, लोगों के पास पहुंचाइए और हमारे चैनल से जुड़े रहिए। मेरा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे WhatsApp Group, टेलीग्राम ग्रुप और हमारा जो कॉन्टैक्ट है सारा चीज़ पड़ा है, आप लोग वहाँ हमारे सोशल मीडिया से भी जुड़ सकते हैं। और WhatsApp Group में यदि आप लोग ऐड हो जाएंगे तो वहाँ आपको यह पीडीएफ मिल जाएगा। तो ठीक है साथियों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।